दोस्तों, पारा शिक्षकों की नियमावली का ड्राफ्ट पारा शिक्षकों के हाथ में सौंप दिया गया है। लंबे समय से पारा शिक्षक संघ के प्रतिनिधि और एक एक पारा शिक्षक इसके लिए प्रतीक्षारत थे। दोस्तों, ये ड्राफ्ट पारा शिक्षकों के हाथों में जैसे ही मिला, उनके चेहरे की हवाइयाँ उड़ गई और पारा शिक्षक विचलित हो गए, संघ के पदाधिकारी बेचैन हो गए। दोस्तों, यही वो तस्वीर है जिन्होंने पिछले दिन पारा शिक्षकों की तकदीर लिखने का काम कर दिया है। बीते रात ऐसी नियमावली पारा शिक्षकों के हाथ लगी जो उनके नींद उड़ा दी। बहुत ही परिस्थितियाँ विकट हो गई। ये खामोशी आपको देखने से ही पता चलेगा कि ये नियमावली देखकर कितने प्रसन्न हुए होंगे। हालाँकि नियमावली का ड्राफ्ट पारा शिक्षकों के हाथ लगते ही बहुत सारे पारा शिक्षकों के नींद उड़ गए, रात भर वो सो नहीं पाए। और बहुत सारे पारा शिक्षक ऐसे थे जिन्होंने चैन की नींद भी सोई। दोस्तों, ये किसी और के खामियाजा का शिकार नहीं होना पड़ा, आपसी फूट का ही पारा शिक्षकों का परिणाम मिला है। अब पारा शिक्षकों को नियमावली का प्रारूप तो हाथ लग गया, अब आपसी फूट जो की थी उसका सज़ा इन्हें खुद से भुगतना पड़ेगा। दोस्तों, यहाँ ध्यान देने वाली बातें हैं कि पारा शिक्षकों को मानदेय बढ़ाने के लिए भी आकलन परीक्षा से गुजरनी होगी। और भी बहुत सारे ऐसे खामियाँ हैं जिसके माध्यम से पारा शिक्षकों की नौकरी भी जा सकती है। अभी एक एक बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे और देखेंगे कि कौन-कौन से घातक बिंदु हैं जो पारा शिक्षकों के हित में नहीं हैं। तो ये किसी और का परिणाम नहीं, आपसी फूट का नतीजा पारा शिक्षकों को मिला। सरकार अपने मंसूबे में कामयाब रही और पारा शिक्षक उसका शिकार हो गए। कभी तालमेल नहीं बैठ पाया दोनों संघ में और जिसकी वजह से इस प्रकार की समस्या उत्पन्न हो गई। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी कंडिकाएँ हैं जो पारा शिक्षकों के हित को नहीं दर्शाते। कहीं ना कहीं पारा शिक्षकों के लिए एक समस्या उभर कर सामने आई है। हालाँकि अगर एक तौर पे देखा जाए तो तत्काल मानदेय वृद्धि पारा शिक्षकों के हित के लिए लाभकारी है, क्योंकि ये तानाशाह सरकार पारा शिक्षकों के साथ अन्याय नहीं कर पा रही है। अब ऐसी स्थिति में मानदेय वृद्धि एक स्रोत है जो इनके लिए लाभ लाभकारी होगा। फिर भी बहुत सारे ऐसे कंडिकाएँ लगा दी गई है जिससे पारा शिक्षक बहुत ही कठिन परिस्थितियों में आ जाएंगे। बहुत सारे पारा शिक्षकों को नौकरी से भी हाथ धोना पड़ सकता है। दोस्तों, अभी आज के इस वीडियो में यही चर्चा करेंगे नियमावली के जो प्रारूप हैं उनके कौन-कौन सी कंडिकाएँ हैं जो पारा शिक्षकों के लिए सही नहीं है।
तो आइए देखते हैं एक एक बिंदुओं को और बात करते हैं कि कौन-कौन सी कंडिकाएँ पारा शिक्षकों को समस्या से ग्रसित कर देगी। दोस्तों, यहाँ बात करते हैं ये कंडिका जो सत्रह है, निरसन एवं व्यावृत्ति, इसको आप अगर ध्यान से देखे होंगे तो ये कंडिका ऐसा है जो 50% आरक्षण को पूरी तरह से निरस्त कर देता है। इसको हम पढ़कर आपको सुनाते हैं और समझाने और समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, इस नियमावली के प्रभावी होने की तिथि से पारा शिक्षकों के चयन एवं सेवा शर्तों से संबंधित पूर्व निर्गत सभी आदेश, अर्थात सभी आदेश, निदेश आदि इस नियमावली से निरसित माने जाएंगे। अर्थात ये जो नियमावली जिस दिन से प्रभावी हो जाएगा, पारा शिक्षक संघ के प्रतिनिधि हामी भर देंगे, जिस दिन से ये प्रभावी हो जाएगा उसके पूर्व अर्थात पहले से जो भी नियमावली बनाई गई थी, जो भी इन्हें मिला था, वो बिल्कुल पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। वैसी स्थिति में 50% पारा शिक्षकों को मिले आरक्षण बिल्कुल समाप्त हो जाएंगे। ऐसी परिस्थिति में पारा शिक्षक को ये सबसे बड़ा लॉस होने वाला है। तो इस कंडिका को अवश्य ध्यान देना होगा और निश्चित तौर पे इसमें 50% का जिक्र हर हाल में करवा लेना होगा, अन्यथा ये बहुत बड़ा ही अन्याय होगा। कोई भी सरकारी शिक्षक नहीं बन पाएंगे, बहुत मुश्किल की घड़ी है। यहाँ देखिए, थोड़ा सा नीचे आइए इसी कंडिका में, तो यहाँ आप देखेंगे कि परंतु इस निरसन के होते हुए भी होते हुए भी इस नियमावली के प्रवृत्त होने की तिथि के पूर्व तत्कालीन प्रवृत्त नियमावली के अधीन किया गया कोई कार्य या की गई कोई कार्रवाई इस नियमावली के अधीन किया गया कार्य या की गई कार्रवाई मानी जाएगी, मानो वे सभी इस नियमावली के अधीन किए गए हों। अर्थात इस नियमावली के कंडिका के सत्रह के अनुरूप आपको अगर कोई बेनिफिट पहले जो दिया गया है वो सब निरस्त कर दिए जाएंगे, लेकिन अगर आपने कुछ गलतियां की है जिसकी सज़ा आपको दी गई हो या मिलने मिलने वाली है तो वो आपको हर हाल में मिलती रहेगी। तो ये देखिए सरकार की दोहरी नीति का ये परिणाम है। दोस्तों आगे बात करते हैं जो पारा शिक्षकों के लिए बहुत ही घातक है। यहाँ देखने आपको दिखाते हैं कि कौन सी कंडिका है जो ये स्पष्ट करता है कि पारा शिक्षकों की नौकरी भी जाएगी। तो अभी आपको यहाँ हम लेकर चलते हैं, इसको देखिए, ये कंडिका पाँच को अगर ध्यान से पढ़ा जाए तो ये कंडिका के अनुरूप अगर इस, इसका अनुकरण या ये लागू किया जाएगा तो वर्ष 2005 से पूर्व के पारा शिक्षक बहुत ही कठिन परिस्थिति में आ जाएंगे। उनके लिए ये संकटकालीन कंडिका है। कैसे इसे समझाने का प्रयास करते हैं। इसमें स्पष्ट तौर पे लिखा हुआ है, पारा शिक्षक जिनका चयन आम सभा के माध्यम से ग्राम शिक्षा समिति संप्रति विद्यालय अर्थात संप्रति अर्थात जो अभी वर्तमान में विद्यालय प्रबंधन समिति के नाम से जाना जा रहा है द्वारा किया गया हो तथा जिनके चयन का अनुमोदन झारखंड सरकार मानव संसाधन विकास विभाग के संकल्प संख्या इतना जो दिया हुआ है एवं उनके अनुवर्ती अन्य संकल्प निदेश नियमावली के द्वारा प्रखंड विकास पदाधिकारी की अध्यक्षता में गठित प्रखंड शिक्षा समिति द्वारा किया गया था, जिसके सदस्य सचिव संबंधित प्रखंड की प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी सह प्रखंड संसाधन केंद्र समन्वयक हैं। अर्थात ये कंडिका यह उल्लेख करता है कि वैसे पारा शिक्षक जिनका चयन विधिवत तौर पे हुआ है और ये प्रखंड शिक्षा समिति के द्वारा अनुमोदित किया गया है, उनके लिए ये प्रभावी होगा ये नियमावली। तो ऐसी स्थिति में मैं यहाँ पे बता देना चाहूँगा कि वर्ष लगभग वर्ष 2005 से पहले के वैसे पारा शिक्षक जो अभियान विद्यालय में कार्यरत हैं, तो ये अभियान विद्यालय एक था और दूसरा था ईजीएस या यूपीएस। तो ईजीएस में जिनकी बहाली हुई थी और जो प्राथमिक विद्यालय में जो शिक्षक बहाल थे, वैसे विद्यालय के शिक्षकों को बहाली ग्राम शिक्षा समिति के माध्यम से होने के बाद सीधे तौर पे जिला द्वारा अनुमोदन कर उन्हें कार्य करने के लिए आदेश पारित किए जाते थे। वहाँ प्रखंड से अनुमोदन नहीं हो पाता था। अब यहाँ ये जो ये धारा है, ये जो पत्र संख्या है, वो कहीं न कहीं उस समय निकाले गए होंगे, ये नहीं हम बता पा रहे हैं कि मतलब नहीं निकला था, निकाले गए होंगे, लेकिन इसका मतलब पालन शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों द्वारा नहीं किया जाता था। सीधे सीधे ग्राम शिक्षा समिति से चयन होने के बाद जिला में भेज दी जाती थी और वहीं से उनका जिला द्वारा आदेश पारित, अर्थात प्रखंड द्वारा अनुमोदन की प्रक्रिया नहीं होती थी वर्ष 2005 से पहले के कार्यरत पारा शिक्षकों को। यहाँ पर एक वैसे पारा शिक्षक हैं जो अभियान विद्यालय में कार्यरत हैं, उनका अनुमोदन प्रखंड द्वारा हर हाल में कर लिया जाता था। तो ऐसी स्थिति में इस कंडिका के माध्यम से बहुत सारे पारा शिक्षकों की नौकरी पर भी आफत आ सकती है।
क्योंकि उनका चयन विधिवत हुआ पर ये प्रखंड द्वारा अनुमोदन न होने के कारण उनके साथ ये समस्या आ जाएगी। अब यहाँ गौर करने वाली बातें ये है कि मानदेय वृद्धि के लिए नौकरी से भी हाथ धोना कहाँ तक अन्याय हुआ, ये बहुत बड़ी विडंबना इसे कहा जा सकता है। अब बात करते हैं कि मानदेय बढ़ाने के लिए पारा शिक्षकों को इस प्रकार की समस्या झेलनी पड़ रही है। आगे देखते हैं, इस नियमावली से आच्छादित पारा शिक्षकों की सेवा सर सेवा सर्व शिक्षा अभियान संप्रति समग्र शिक्षा अभियान के अधीन संविदा शर्तों के अनुरूप रहने तथा भारत सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा समय समय पर दिए जाने वाले दिशा निर्देश के अनुरूप होंगे। अर्थात जो भारत सरकार और केंद्र सरकार द्वारा, ये राज्य सरकार द्वारा जो दिशा निर्देश होंगे उन्हीं के माध्यम से प्रभावी होगा। दोस्तों, अब यहाँ बात यह है कि कि आप एक संविदा शिक्षक ही रह गए, आपको वेतनमान का लाभ नहीं मिला, आप अस्थायी नहीं हुए। यहाँ पर एक और खंडिका में जो उल्लेख है उसमें स्पष्ट तौर पे वो ये बातें बताई गई है कि भारत सरकार और राज्य सरकार के जो अंशदान हैं वो जब तक मिलते रहेंगे भारत सरकार द्वारा तब तक ही ये प्रभावी होगा। तो ऐसी परिस्थिति में अल्प समय के लिए ही पारा शिक्षकों का अस्तित्व बचा रह गया। तो ये कोई बड़ी बहादुरी नहीं हो पाई, ये बहुत ही मुश्किल का समय आया। इसका मेन मकसद रहा, मेन उदाहरण है पारा शिक्षकों में आपसी फूट। बहुत सारे पारा शिक्षकों की यही इच्छा थी, यही कामना थी किसी प्रकार से मानदेय में वृद्धि हो जाए, अन्यथा बहुत ही परेशानी होगी। पर बहुत सारे पारा शिक्षक ऐसे थे जो मानदेय वृद्धि नहीं चाहते थे, वे चाहते थे कि पहले मेरा अस्तित्व अस्थायी हो जाए, उसके बाद मानदेय वृद्धि भी होता रहेगा। अब यहाँ बात कर लेते हैं कि थोड़ा सा रघुवर दास के कार्यकाल में जो नियमावली बनी थी उसमें स्पष्ट तौर पे इस प्रकार की नियमावली थी। इसमें स्पष्ट उल्लेख था ये वेतनमान, ये देखें मानदेय समतुल्य वेतनमान, इसमें ये वेतनमान ही है, ये वेतनमान ही है। इसे देखें जो वेतनमान है ये समझना होगा, ये वेतनमान, ये वेतनमान, ये वेतनमान, ये वेतनमान था। इस सरकार में इस ये सरकार जो हेमंत की सरकार है, इस सरकार में आपको किसी भी प्रकार का वेतनमान के नाम का उल्लेख भी नहीं है। पारा शिक्षक जो विधिवत चयनित हैं, यहाँ देखें पारा शिक्षक जो विधिवत चयनित हैं एवं संविदा पर कार्यरत हैं तथा संविदा शर्तों का उल्लंघन नहीं किया है, उन्हें निम्न अर्हता के अनुरूप प्रस्तावित मानदेय देय होगा।
ये देखिए, अर्थात नियमावली किस लिए बनी है? मानदेय वृद्धि के लिए बनी है। तो ये बहुत ही समस्या है, मानदेय वृद्धि के लिए मात्र नियमावली। बहुत सारे पारा शिक्षकों में इस प्रकार के लालसा थे कि किसी न किसी तौर पे हम बन जाएंगे और सरकारी शिक्षक की दर्जा हमें मिल जाएगी। अब दोस्तों ये चर्चा कर लीजिए कि आकलन परीक्षा के आधार पर उत्तीर्णता हेतु न्यूनतम अंक का निर्धारण कैसे है। तो आपको मानदेय बढ़वाने के लिए ये पंद्रह पैंतालीस प्रतिशत अंक लाने होंगे और आरक्षित कोटि के जो होंगे उसे चालीस प्रतिशत अंक निर्धारित होंगे। इस प्रकार से आपके अंकों का निर्धारण हुआ, अर्थात आपको मानदेय बढ़ाने के लिए ये इतना प्रतिशत का अंक लाना अनिवार्य होगा। अब इस प्रकार की बहुत सारी बिंदुएं हैं जो चर्चा के क्रम में अगर आगे बढ़ाते हैं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आप भी इसे पढ़ के इसका अवलोकन करें, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये तस्वीर बहुत ही कुछ बयां कर दिया पारा शिक्षकों के अस्तित्व। ये हैं जगरनाथ महतो जो झारखंड के शिक्षा मंत्री हैं, इन्होंने कितनी बड़ी बड़ी बातें कही थी पारा शिक्षकों के के लिए। उन्होंने कहा था कि हर हाल में देंगे वेतनमान, बिहार के तर्ज पे हूबहू लागू करेंगे, लेकिन सब का सब धारा का धारा रह गया। अब पारा शिक्षक मायूस हैं, बहुत सारे पारा शिक्षक संतुष्ट हैं, प्रसन्न हैं, लेकिन फिलहाल जो सरकार देती है वो लेकर फिर अपने चरणबद्ध तरीके से अपने आगे की रणनीति बनाते रहें, ये एक अहम बात होगी। अब रह गई बात कि जो नियमावली का जो प्रारूप तैयार हुआ है, जो उभर कर सामने आया है, तो जो कुछ कंडिकाएँ थी उसमें इस प्रकार के संकट भी आ सकते हैं। वो खामियों को अगर दूर किया जा सकता है तो कर ले कर लें, क्योंकि इस प्रकार की समस्या है। आपसी फूट का परिणाम पारा शिक्षकों के हाथ लगा बीते रात। अब पारा शिक्षक अभी फिलहाल आंदोलन भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि वे सहमति पत्र पे हस्ताक्षर करेंगे। अब आंदोलन भी नहीं कर पाएंगे और वे मानदेय पर संतुष्ट होना पड़ेगा पारा शिक्षकों को। दोस्तों यही थी पारा शिक्षकों की नियमावली के कुछ मुख्य बिंदु। आ, आपको मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अपडेट के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लें और आपको ताज़ा अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।